नमस्कार दोस्तों, हमारे इस Astrology एंड palmistry चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस video में हम बात करेंगे इस हाथ के बारे में और जानेंगे क्या-क्या विशेषता है, क्योंकि इस हाथ में कुछ विशेष चिन्ह हैं जिसके बारे में हम इस video में ज्ञान लेंगे। सबसे पहले बात करेंगे उंगलियों के बारे में। उंगलियां जो है शॉर्ट है और उनकी थिकनेस ज़्यादा है, इस वजह से ऐसा व्यक्ति एनर्जी से भरा हुआ होता है, एनर्जेटिक इंसान होता है और हेल्थ वाइज भी शॉर्ट उंगलियां और थिकनेस वाली उंगलियां हेल्प करती है, व्यक्ति की हेल्थ अच्छी रहती है। उसके बाद जानेंगे कि ये है तर्जनी उंगली, व्यक्ति को महत्वाकांक्षा, उसके साथ confidence, self confidence, leadership quality दिलाती है। ये स्ट्रेट है, आध्यात्मिक रुचि ऐसी व्यक्ति को होती है, शनि पर्वत की तरफ झुकी हुई नहीं है, ये एक पॉजिटिव साइन माना गया है। उसके बाद में हम जानेंगे मिडल फिंगर व्यक्ति को थोड़ा सीरियस नेचर का बनाती है, हार्ड वर्किंग बनाती है और ये भी अच्छी खासी डेवलप हो रही है। इस वजह से धन संचय और धन का इनफ्लो भी ऐसे व्यक्ति में होगा अच्छी तरह से। अनामिका उंगली, सूर्य की उंगली जिसे कहते हैं, ये व्यक्ति को फेम, कला के क्षेत्र में अच्छा नाम दिलाती है। व्यक्ति में अच्छी कला गुण ऐसे व्यक्ति रहते हैं, समाज में नाम होता है, कीर्ति उसकी फैलती है। ये भी अच्छी डेवलप हो रही है और लेंथ अच्छी है, कोई बुरे चिन्ह नहीं है इस पर। इस वजह से ऐसा व्यक्ति समाज में अच्छी प्रतिष्ठा पा लेता है। उसके बाद छोटी उंगली, ये जो लो सेट है, थोड़ी शाय किस्म का नेचर दर्शाती है, लेकिन लेंथ अच्छी है। ये फर्स्ट फैलेंज तक जारी है। ये दर्शाती है कि ऐसा व्यक्ति बिजनेस अच्छा करेगा, वक्तृत्व शैली अच्छी होगी, समाज में उसकी भाषा, उसके विचार, उसकी बोलने की शैली के ऊपर लोग इम्प्रेस हो जाएंगे और उनका समाज में अच्छा नाम होगा उस वजह से। उसके बाद हम देखेंगे शेप ऑफ द हैंड, छोटा हाथ है, थिकनेस ज़्यादा है, इस वजह से ऐसे व्यक्ति दिल के दिलदार होते हैं, व्यवहारिक ज्ञान ऐसे व्यक्ति को होता है, कृतिशील होते हैं, स्पोर्ट्स में ऐसे व्यक्ति को रुचि होती है। उसके बाद हम देखते हैं ये जो थंब है उसके बारे में। थंब जो है स्ट्रेट है, पीछे की तरफ झुक, झुक नहीं रहा। ये दर्शाता है कि व्यक्ति में एडजस्टिव नेचर की क्वालिटी थोड़ी कम है, एडजस्ट करेगा नहीं सिचुएशन के हिसाब से। उसके बाद ऐसे व्यक्ति सुनता सबकी है, करता अपने मन की है, दूसरों की सलाह मानना ऐसे व्यक्ति को ज़्यादा पसंद नहीं आता। उसके बाद एक विशेष है कि ये जो फर्स्ट फैलेंज है, इससे ये सेकंड फैलेंज है ये बड़ा है, इस वजह से ऐसा व्यक्ति बुद्धि से बहुत ही ज़्यादा तेज़ होता है, व्यवहार का ज्ञान इसे बहुत अच्छा होता है।
उसके बाद हम देखते हैं जीवन रेखा के बारे में। ये जो जीवन रेखा है अच्छी थिकनेस है, इस वजह से ऐसा व्यक्ति एनर्जी से भरा है, हेल्थ भी अच्छी है, लेकिन यहाँ पे आने के बाद इसमें थोड़ी गैप नज़र आ रहा है। तकरीबन 54-55 की एज में ऐसे व्यक्ति में थोड़ा सा गैप नज़र आ रहा है। ये दर्शाता है कि व्यक्ति के में उस टाइम में पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में कोई दिक्कत आने वाली है, हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम भी आ सकती है, पर्सनल कोई कलह हो सकते हैं, फैमिली मैटर हो सकता है, प्रोफेशनल लाइफ में भी इस वजह से दिक्कतें आ सकती है और जीवन में उतार चढ़ाव आने के चांसेस है। लेकिन कुछ समय के बाद ये सब ठीक होगा, इसके लिए कुछ सॉल्यूशन इन्हें करना पड़ेगा और उसके बाद इनकी लाइफ अच्छी सेट होगी और लाइफ लाइन बाकी आगे जा रही है और 80 प्लस आयु दिखा रही है। उसके बाद में हम देखते हैं कि मस्तिष्क रेखा, एक यूनिक मस्तिष्क रेखा इस व्यक्ति के हाथ में हमको देखने लगी है। मस्तिष्क रेखा जीवन रेखा के साथ चल रही है स्टार्ट में शनि पर्वत के नीचे तक। ऐसे व्यक्ति बड़ों की छत्र छाया में रहता है, बड़ों की बातें मानता है, बड़ों के हिसाब से ही चलना पड़ता है उसको बहुत सालों के लिए। लेकिन उसके बाद ये जो मस्तिष्क रेखा है वो जाके मिल रही है हृदय रेखा को। ऐसे व्यक्ति मृदु नेचर के होते हैं, कमज़ोर दिल के ऐसे व्यक्ति होते हैं और प्रैक्टिकल और इमोशनल ये जो उनका नेचर होता है उनके बीच ऐसे व्यक्ति होते हैं। लोगों को लगता है कि ऐसे व्यक्ति में बहुत ही ज़्यादा एटीट्यूड है, लेकिन ऐसे व्यक्ति एटीट्यूड वाले नहीं रहते, दिल के बहुत ही मृदु रहते हैं ऐसे व्यक्ति। उसके बाद हम देखते हैं कि ये जो भाग्य रेखा या फिर इसे धन रेखा भी कहते हैं, उसके बारे में ये निकल रही है मणिबद्ध रेखा से। उसके बाद यहाँ पे 50 के बाद में ये रेखा यहाँ पे बंद हो रही है, मतलब रुक रही है और एक दूसरी रेखा यहाँ से निकल रही है। ये दर्शाते हैं कि आफ्टर द एज ऑफ 50, 50 55 के बाद ऐसा व्यक्ति खुद का जो प्रोफेशन है, खुद का जो बिजनेस है वो उसका बंद हो जाएगा, वो रोक देगा और कोई नया बिजनेस, नया प्रोफेशन स्टार्ट करेगा और उसमें इन्हें प्रोग्रेस मिलेगी। स्टार्ट में देखिए ये जो मनी लाइन है इसमें थोड़े गैप नज़र आ रहे हैं और ये दर्शाता है कि व्यक्ति के जीवन में स्टार्ट में उतार चढ़ाव है। उसके बाद में मल्टीपल इकोनॉमिक सोर्सेज भी दिखाई दे रहे हैं।
उसके बाद में हम देखेंगे हृदय रेखा के बारे में। हृदय रेखा जो जा रही है फर्स्ट फिंगर और सेकंड फिंगर के बीच में, मतलब गुरु की फिंगर और शनि की फिंगर के बीच में, ऐसा व्यक्ति इमोशनल और उसका प्रैक्टिकल नेचर में ऐसा व्यक्ति अच्छी तरह से बैलेंस कर सकता है। इस वजह से ऐसा व्यक्ति व्यवहार और प्रेम में बैलेंस बना लेता है। ज़्यादा इमोशनल भी नहीं बनेगा और ज़्यादा प्रैक्टिकल भी नहीं बनेगा। कहाँ प्रैक्टिकल बनना है और कहाँ इमोशनल बनना है, ऐसा व्यक्ति हंड्रेड परसेंट जानता है और अच्छी तरह से जानता है। शुक्र पर्वत भी ऐसे व्यक्ति का अच्छा डेवलप हो रहा है। लग्जरियस लाइफ जीना ऐसे व्यक्ति को पसंद है। अच्छे फैशन, अच्छे कपड़े पहनना ऐसे व्यक्ति को पसंद होता है। इस वजह से।